वालो फंदू वालकुम चोनाद एपिसोर ऑफ बोलीवुद इस वीक वांटेग्टू नो इंट्री में इंट्री शेर खान डांसिंग डाइड उसके बाद बारत दबंग्त्री एंड गाइज असंजय लीला बंसाली फिल्म नाव गाइज अभी क्या क्या है मैं आपको आराम स आएगा की इस चैनल पर आएगा कुछ पता नहीं है थोड़े थोड़े इसके इनो बोलते ना स्निपलेट्स छोड़े शोड़े पार्ट और हिससे मीडिया में रिलीज हो रहे है पूरा इंटर्व्यू किसने लिया किसी को को जानकारी नहीं है लेकिन उन्होंने अभी अभ नहीं आएगी तो वांटेट्व इस शेल्व अलॉंग विद दैट फिल्म दूसरी आने वाली थी जिसका नाम है नो एंट्री का सीक्वल नो एंट्री में एंट्री ये फिल्म भी अब नहीं बनेगी इस फिल्म इस अल्रेडी स्क्राप्ट अभी आप अगर आप देखो तो दोनों की फिल्में अभी सलमान ने कहा है कि माइंट्री में नहीं कर रहे हरें हर सब जब बोल रहे तो जरूर करेंगे पहले बोल रहे तो लेकिन हो बोल रहे हैं में जब वो दबंग टूर के बाद आएंगे तब भारत एंड दबंग ट्री टुगेदर साइमिल्टेनियसली अभी कैसे होता है क्या होता है दबंग ट्री कब रिलीज होईगी यह कोई नहीं जानता खुद सल्मान खान भी नहीं अब बात करते हैं उनकी आगे वाली फिल्म क कृक won करते कर से और में यह सबेंग आगे ने करने वाला हूँ अब अगर संजेरिंड ऋपर जीला बंसाली मेरे पास एक स्क्रिप्ट लेकर आए अच्छी फिल्म की स्क्रिप्ट तो मैं वह भी करना चाहूंगा सल्मान खान का साथ बहुत ही पुराना रहा है आपको पता होगा उन्होंने लिच्चु के सनम साथ में की थी खामोश की थी खामोशी म्यूजिकल की थी कुछ बातें चल रहे होगी इसलिए सल्मान खान ने कहा है लेकिन जब तक संजलेला बंसाली एक प्रॉपर स्क्रिप्ट लेके उनके पास नहीं आते वह नहीं करेंगे तो गाइज मस्ती में कहा है यह सीरियसली कहा है वेल फ्रेंज शेर खान के बारे में ना बात करें तो बैतर है अगर बने तो बैटर है अब बहुत बड़ा सवाल है धूमफोर का गाईज दूमफोर बहुत पी मैचूर स्टेज पर है लेकिन जबी भी बनेगी सल्मान खान उसमें होंगे इतना मैं आपको बोल सकता हूं पसंद आ है तो आपको लाइक कीजिए शेर के सब्सक्राइब कीजिए इस मियाम रंसारी सब्सक्राइब का टीस अवाइब का अवाइब के लिए टिल एंए टिल एंए अल्वेस से स्टेज पूल मान